Hello everyone, I welcome to DevOps Burst. और आज की वीडियो में हम करने वाले हैं इम्प्लीमेंट custom VPC AWS के अंदर। सो, जैसे कि आप देख सकते हो कि मेरे सामने एक डायग्राम है जिसे हम इम्प्लीमेंट करेंगे AWS के अंदर। वैसे देखा जाए तो ऑलरेडी यहाँ पर बहुत सारे कॉम्प्लिकेटेड डायग्राम्स भी होते हैं, बट आज के जो हम tutorial है सिंपल डायग्राम के ऊपर हम इसे इम्प्लीमेंट करेंगे। और जब आप इंडस्ट्री में जाओगे तो I don't think so कि आपको इतने सिंपल डायग्राम आपको इम्प्लीमेंट करनी करनी पड़ेंगी AWS के अंदर। तो आपको बहुत सारा कॉम्प्लिकेशंस वाले डायग्राम्स ही मिलेंगी इंप्लीमेंट करने को। सो, आज की वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करूँगा कैसे आपको हर एक चीज़ यहाँ पर सिलेक्ट करनी है, कैसे साइडर रेंज बनानी है, या फिर सभी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे और एंड में आप अपना खुद का यहाँ पर VPC बना सकोगे। तो चलिए सबसे पहले हम इस डायग्राम को समझ लेते हैं एक्चुअली में हम करने क्या वाले हैं। तो सबसे पहले आते हैं आपकी VPC. सो जब भी आप कोई भी VPC सेटअप करोगे तो एक एग्जाम्पल के मान के चलते कि अगर आपको खुद का प्राइवेट क्लाउड आप यहाँ पर सेटअप कर रहे हो तो वहाँ पर आप चाहते हो ना बहुत सारी मशीन होनी चाहिए, ओके। तो जैसे कि पता होगा कि हर एक मशीन के एक आईपी एड्रेस होता है, ओके। सो जब आप VPC डिज़ाइन करोगे तो लेट सपोज कि अगर आप VPC के अंदर लेट सपोज कि आप पाँच हज़ार मशीन्स आप ऐड कर रहे हो, ओके। सो हर एक मशीन्स के लिए एक अलग आईपी एड्रेस यहाँ पर अलोकेट होगा, तो उसके लिए यूज़ होगा साइडर एंड साइडर रेंज। तो अगर आपको साइडर एंड साइडर रेंज के बारे में पता नहीं होगा तो मैं आपको यहाँ पर आई बटन में लिंक दे दूंगा, या फिर आप जाके डिस्क्रिप्शन या फिर आप जाके डायरेक्टली सर्च भी कर सकते हो। आ, मेरी साइडर के ऊपर आपको वीडियो यहाँ पर मिल जाएगी, तो आप साइडर की वीडियो देख लीजिएगा। सो, हम करने क्या वाले, सबसे पहले हम साइडर रेंज बनाएंगे। सो साइडर रेंज से होगा क्या कि जो भी आपकी आईपी होगी, लेट सपोज कि अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन one sixty dot zero dot zero dot zero I P address use करना चाहती है, या फिर वन एटी के ऊपर आपके आईपी एड्रेस आप यूज़ करना चाहते हो, तो आप आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर आईपी एड्रेस सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद हम उसे अलोकेट करेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो मेन VPC रहेगा उसके अंदर बहुत सारी मशीन्स रहेंगी। सो साइडर रेंज से आपके जो कितने आईपीज आपको अलोकेट हो गए, कहाँ से स्टार्ट हो गए, सब चीज़ें वहाँ पर इंक्लूड रहेगी। सो, सबसे पहले हम हमारी एक साइडर रेंज चूज़ करने के बाद हम अपने VPC के एक मेन यहाँ पर रेंज डिसाइड कर लेंगे किसके अंदर हमारे कितने यहाँ पर हम सबनेट मास्क यूज़ कर रहे हैं, ओके। एक बार वहाँ पर हो गया। सो, एक हमारा मेन VPC हो गया, उसकी साइडर रेंज, उसके अंदर हम बनाएंगे subnets. सो subnets क्या हो गए? सो सबनेट को हम समझ सकते हैं इस तरह से कि अगर आप ले सपोज कि अगर आप जब लॉन्च करते हैं ई इंस्टेंस, आपने देखा होगा कि यहाँ पर अलग अलग यहाँ पर जोन होते हैं, एजीज बोलते हैं हम इसे। तो हम हर एक सबनेट को हम डिफरेंट एजी में रखेंगे। सो इसका फ़ायदा ऐसा होगा कि जब भी कोई फेल ओवर आता है या फिर कोई एक जोन यहाँ पर आपका बंद हो जाता है तो आपका जो सेकेंड जोन रहेगा वो सर्वाइव रहेगा। सो जिससे आपकी कोई भी यहाँ पर आपको रिडंडेंसी या फिर कोई भी डाउन टाइम का यहाँ पर कोई भी इशू नहीं रहेगा। तो इसी वजह से हम यहाँ पर दो यहाँ पर subnets बनाएंगे। सो I know सुनने में थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा हो, सो let me explain कि लेट सपोज कोई यूज़र आता है और आपका कोई एक इंस्टेंस यहाँ पर अगर आप लोड बैलेंसर यूज़ कर रहे हो तो आपके यहाँ पर दो इंस्टेंस हैं, ओके, डिफरेंट ईजी में।
अगर कोई एक ईजी यहाँ पर फेल हो जाता है, like U S east one A में है और second U S east one B में है, this is U S east one A and this is U S east one B, okay, यहाँ पर दो जोन से उनमें से U S east one B A यहाँ पर डाउन हो गया सम हाउ रीज़न। सो जो आपको यूज़र रहेगा, अगर उनमें से कोई भी एक ईजी यहाँ पर बंद हो गई, जैसे U S east one A यहाँ पर बंद हो गया, फेलियर हो गया, तो यूज़र यहाँ पर जो सेकंड ईजी उससे आपकी जो वेबसाइट रहेगी उसे ईजिली एक्सेस कर सकेंगे। तो इसी वजह से जो यहाँ पर डायग्राम है बहुत ज़्यादा इसे एक हम रिलायबिलिटी कहेंगे। सो जहाँ पर हमने यहाँ पर दो यहाँ पर सेग्रीगेट कर चुके हैं, हमें दो सबनेट्स हैं और दोनों सबनेट्स के अंदर हम एक एक यहाँ पर इंस्टेंस रख चुके हैं, और जिसकी वजह से आपके जो डाउन टाइम रहेगा उसके चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। अगर आप चाहो यहाँ पर मल्टीपल सबनेट भी बना सकते हो, तो हम इस केस में सिर्फ दो ही यूज़ करने वाले हैं, बट अगर चाहो तो तीन चार आपके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर चूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर दो सबनेट्स आते हैं। सबसे पहले आते हैं public subnets and second one is a private subnet. जो हम यहाँ पर सबनेट्स यूज़ कर रहे हैं वो रहेंगे पब्लिक। सो आप सोचोगे पब्लिक सबनेट और प्राइवेट सबनेट फ़र्क क्या होता है? जैसे कि नाम में ही पब्लिक सबनेट, विच मीन जो हमारे सबनेट्स रहेंगे वो डायरेक्टली एक्सपोज होगी ऑल द इंटरनेट. सो जो हमारे इंस्टेंस पब्लिक सबनेट्स के अंदर तो डायरेक्टली एक्सेस रहेगी वाया द इंटरनेट, एंड जो चीज़ें हम ऐड करेंगे प्राइवेट सबनेट्स के अंदर वो डायरेक्टली एक्सेस नहीं रहेगी वाया द इंटरनेट. तो उसके बारे में हम नेक्स्ट किसी वीडियो में बात करेंगे और हम देखेंगे भी कि प्राइवेट सबनेट्स कैसे बनाने हैं, उसे कैसे इंप्लीमेंट करना है। बट फिलहाल के लिए आज हम सिर्फ पब्लिक सबनेट्स के बारे में बात करेंगे। तो आज की वीडियो हम दो सबनेट्स बनाएंगे, आज अगर आप चाहो तो दो तीन चार आपके अकॉर्डिंग आप क्रिएट कर सकते हो। तो चलो यहाँ पर हमने सबनेट्स बना लिया, उसके अंदर हमने मशीनरी हमको प्लान कर ली कि इस, इस सबनेट्स के अंदर हमको वन थाउजेंड मशीन्स ऐड करनी है या फिर टू थाउजेंड आपके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर हमने डिसाइड तो कर दिया, बट जो मशीन्स रहेगी वो जो सबनेट्स रहेगा वो कम्युनिकेट कैसे करेंगे और उनको कैसे पता चलेगा कि जो यूज़र आ रहा है उसको कहाँ पर हमको राउट करना है। समझ में आई बात कि जो यूज़र आ रहा है उसको कैसे पता चलेगा हम मेरे को किस मशीन्स के अंदर जाना है, किस किस वेबसाइट्स के अंदर जाना है, किस सबनेट्स के अंदर जाना है, वो सब चीज़ें कैसे डिसाइड होगी और वो सब चीज़ें डिसाइड होती है यूजिंग द राउट टेबल. तो कुछ इस तरह का हमारा राउट टेबल रहेगा। तो जितने भी आपके सबनेट्स रहेंगे पब्लिक प्राइवेट सब चीज़ें यहाँ पर राउट टेबल के अंदर रहेगी। सो राउट टेबल जैसे नाम में आपको पता है कि राउट टेबल से सब चीज़ें राउटिंग होगी। सो जो भी आपके सबनेट्स रहेंगे, जो भी यूज़र आएगा, सो जितने भी राउटिंग रहेगी सब चीज़ें यहाँ पर मैनेज होगी राउट टेबल से। तो जितने भी सबनेट्स रहेंगे यहाँ पर राउट टेबल के अंदर से ही मैनेज होगी। सो इसी वजह से हम ऐड करेंगे यहाँ पर राउट टेबल। और अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे यहाँ पर एक आइकन बना है, तो आप सोचिए ये आइकन किस लिए, सो इसे हम कहेंगे इंटरनेट गेटवे। सो जैसे कि मैंने बताया कि ये वाले दोनों सबनेट्स रहेंगे पब्लिक सबनेट्स। सो जैसे कि पब्लिक सबनेट्स में होता है कि डायरेक्टली एक्सेस रहेंगे वाया द इंटरनेट. सो अगर हमने राउट टेबल को ऐड किया बट उसे पता ही नहीं कि आपकी इंटरनेट को कहाँ से एक्सेस करना है, ओके। तो यहाँ पर राउट टेबल पे से हम तो लोकली हमने कनेक्शन कर दिया कि हाँ इसके जो सब लोकल राउट्स रहे हमने राउट टेबल के अंदर ऐड है, बट आपके जो सबनेट्स वो इंटरनेट को एक्सेस ही नहीं है तो आपकी जो वेबसाइट है वो कैसे सर्व होगी। तो उस केस से हम ऐड करेंगे इंटरनेट गेटवे। सो हो गया क्या, जो जब भी यूज़र यहाँ पर आएगा तो सबसे पहले वो इंटरेक्ट होगा राउट इंटरनेट गेटवे के साथ, उसके बाद वो राउट टेबल के अंदर देखेगा कि जो हम वेबसाइट विजिट करें वो एक्चुअली कहाँ पर यहाँ पर होस्ट करके रखी, किस subnets के अंदर, किस एजी के अंदर। सो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आपकी जो वेबसाइट रहेगी उसे अब डायरेक्टली जो ट्रैफिक राउट होगा और उसके बाद जो यूज़र रहेगा वो वेबसाइट को एक्सेस कर सकेगा। तो यहाँ पर इंटरनेट गेटवे का बहुत ज़्यादा यूज़फुल यहाँ पर रोल है पब्लिक subnets के अंदर, या there are private subnet as well, but private subnet में हम डायरेक्टली इसे इंटरनेट के साथ एक्सपोज नहीं करेंगे, उसके लिए अलग वे होता है, उसके बारे में हम आगे जाके बात करेंगे। तो फिलहाल के लिए कुछ इस तरह के डायग्राम है। आई होप आपको क्लियर आइडिया पता चल चुका होगा। तो चलिए इम्प्लीमेंट करते हैं इस डायग्राम को। तो आपको चले जाना है AWS डैशबोर्ड के अंदर और यहाँ पर आपको सबसे पहले चूज़ करना है रीजन। सो मेरे केस में मैं चूज़ कर रहा हूँ यूएस ईस्ट वन, ओके। और यहाँ पर आपको सर्च करना है VPC. एक बार डैशबोर्ड ओपन हो जाने के बाद लेफ्ट हैंड साइड में आपको ऑप्शन मिलेगा your VPC का, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो ये जो VPC है वो डिफ़ॉल्ट VPC है अमेजोन का, ओके। बट अब हम क्रिएट करेंगे अपना खुद का, तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा create vpc का। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन है यहाँ पर मेनली, तो VPC and VPC only and VPC and more. So VPC and more को होगा क्या, सो आपको ऑटोमेटिकली यहाँ पर subnets एंड बाकी सब चीज़ें क्रिएट हो जाएगी। बट फिलहाल के लिए हम सिर्फ VPC बनाएंगे, उसके बाद हम हमारे कस्टम यहाँ पर subnets ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम नाम दे देंगे हमारे VPC को, सो माई custom VPC. और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा IPv4 CIDR block and this is the CIDR block. तो यहाँ पर हमको साइडर ब्लॉक चूज़ करना है। सो, जैसे कि मैंने बताया था कि यहाँ पर हमारे जो VPC के अंदर बहुत सारे मशीन्स रहेंगे, सो ऑफकोर्स हम हायर हम लोअर नंबर के साथ जाएंगे। तो हमारे केस में हम यहाँ पर चूज़ करेंगे one seventy zero dot zero dot zero. आप कुछ भी चूज़ कर सकते हो, तो साइडर की वीडियो जाके देखिए, आपको सब चीज़ें पता चल जाएगी। तो अगर हम सबनेट मास्क सिक्सटीन यूज़ करते हैं तो हमको sixty five thousand five hundred thirty six यहाँ पर आई पीस मिलेंगी, जो कि मोर देन इनफ है एक VPC के लिए। अगर आप चाहो और लोअर नंबर भी ले सकते हो, या फिर फिफ्टीन या फिर फोर्टीन, सो आपके अकॉर्डिंग आप देख सकते हो, but sixteen I think is more than sufficient. So अब हम यूज़ करेंगे यहाँ पर सिक्सटीन। सो हमारी जो आईपी रेंज होगी वो रहेगी uh, यहाँ पर ten dot zero, not ten dot, it's one seventy, sorry one seventy dot one seventy dot, I miss that one, one zero dot zero dot zero dot zero, and the uh, subnet masking in our case is sixteen. Okay, तो यहाँ पर हम चूज़ करेंगे स्लैश सिक्सटीन को। ओके, यहाँ पर हमने चूज़ कर लिया हमारा साइडर ब्लॉक। एंड यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पर एक लाइन भी है कि CIDR block size must be between sixteen and twenty eight. तो आई थिंक अमेजोन के यहाँ पर आपको रिस्ट्रिक्शन है सिक्सटीन के बिलो आप जा नहीं सकते। So okay sixteen is more than sufficient as well sixty five thousand so हम सिक्सटीन के साथ ही इसे यूज़ करेंगे। सो, उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा I P V six CIDR block का बट हमारे केस में सिर्फ हम I P four को सेटअप करने वाले हैं। सो इस वजह से हम इसे सेलेक्ट नहीं करेंगे। और टेनेंसी में आपको डेडिकेटेड एंड डिफ़ॉल्ट दो ऑप्शन मिलता है। अगर आप डिफ़ॉल्ट चूज़ करो तो आपको कोई भी यहाँ पर बिल देने की ज़रूरत नहीं रहेगी। अगर आप यहाँ पर डेडिकेटेड चूज़ करो तो आपको कुछ यहाँ पर बिल देने की ज़रूरत पड़ेगी। सो यहाँ पर एक डेडिकेटेड हार्डवेयर आपके लिए अलोकेट हो जाएगा। सो इस वजह से अब हम यहाँ पर इसे डिफ़ॉल्ट ही चूज़ करेंगे। और यहाँ पर टैग्स है जो कि हमने यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर फिल करके फिल करके चुके हैं, जैसे कि माई Custom VPC. तो यहाँ पर हम करेंगे इसे create vpc. तो हमारा जो मेन काम था, जो VPC था, वो तो क्रिएट हो गया। चलो, तो यहाँ पर हमारा जो VPC है वो क्रिएट हो गया है। और अगर आप देखोगे यहाँ पर हमारी जो साइडर रेंज है वो भी यहाँ पर अवेलेबल है one seventy dot zero dot zero dot zero forward slash sixteen, जो कि हमारे सबनेट मास्किंग है। एंड अगर आप इससे जो डिफ़ॉल्ट VPC है उसे देखोगे तो यहाँ पर मेन राउट टेबल है और यहाँ पर अभी कोई राउट टेबल नहीं है, तो क्योंकि हमने अभी क्रिएट नहीं किया है। तो उससे पहले यहाँ पर दो subnets बना लेंगे। चलो, तो आपको चले जाना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा जैसे कि subnets का। तो यहाँ पर जो अभी subnets है सभी डिफ़ॉल्ट VPC के हैं, तो यहाँ से हमारा Custom VPC हम सिलेक्ट कर लेंगे तो आपके लिए एक बेटर अंडरस्टैंडिंग रहेगी। तो यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेंगे माई Custom VPC. तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो हमारा जो Custom VPC यहाँ पर अभी कोई भी subnets नहीं है। तो यहाँ पर हम दो subnets बनाएंगे जो कि डिफरेंट एजी में रहेंगे। तो चलिए, तो यहाँ पर हम क्रिएट subnets और यहाँ पर आपको VPC चूज़ करना है। तो ध्यान से देखिए यहाँ पर हमारा Custom VPC चूज़ करना है, जैसे कि यहाँ पर ऑप्शन है Custom VPC का। तो जैसे हम इसे सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा subnets नेम का। तो यहाँ पर हम इसे दे देंगे पब्लिक या फिर my public subnet dash A something. और यहाँ पर आपको एजी पूछेगा तो यहाँ पर हम चूज़ करेंगे U S east one A. और अगर आप ध्यान से देखोगे इस टाइम तो यहाँ पर आपको साइडर ब्लॉक तो पूछा ही है, बट यहाँ पर आपकी यहाँ पर जो साइडर ब्लॉक की रेंज जो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर सिलेक्टेड है, जो कि हमारी मेन VPC की है। तो जो हमारा Custom VPC है उसकी रेंज है one seventy dot zero dot zero dot zero four slash sixteen. उसके अंदर आपको five sixty five thousand five hundred thirty six यहाँ पर I P address मिलेंगे। पर हम बनाने वाले दो subnets, और अब हम करेंगे क्या कि जो हमारी जो आईपी की रेंज है हम उसे फर्दर डिवाइड करेंगे दो subnets के अंदर। तो जैसे हम यहाँ पर नंबर यहाँ पर इंक्रीज करेंगे जैसे कि ट्वेंटी टू, तो यहाँ पर नंबर हमको आएगा यहाँ पर वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर। ओके, तो जो हम subnets बनाएंगे तो उसे हम एलोकेट करेंगे आईपी एड्रेस हर एक subnets के लिए। तो हमारे केस में हम चूज़ करेंगे इसे ट्वेंटी, या फिर आप ट्वेंटी टू भी चूज़ कर सकते हो, but twenty is more than enough. तो उससे होगा क्या कि सबसे पहले आपकी जो मेन यहाँ पर जो साइडर की रेंज थी, जो subnets की थी, उसके अंदर सिक्सटी फाइव थाउजेंड हुआ, सिक्सटी फाइव थाउजेंड कितने थे, sixty five thousand five hundred thirty six. तो यहाँ पर मेन साइडर की रेंज यहाँ पर डिसाइड हो गई हमारा आईपी एड्रेस। उसे हम हमने फर्दर डिवाइड किया हमने दो subnets के अंदर। सो जो कि हमने यहाँ पर हमने ट्वेंटी टू ट्वेंटी हमने यहाँ पर सबनेट मास्क यूज़ करा, तो यहाँ पर फोर थाउजेंड नाइन्टी सिक्स समथिंग हमारी uh, यहाँ पर आईपी एड्रेस के रेंजेस हो गए। तो उसे हमने फोर थाउजेंड एंड फोर थाउजेंड यहाँ पर दोनों subnets के अंदर हमने इसे डिवाइड कर दिया। तो हम जो फर्स्ट subnets बनाएंगे तो उसके अंदर रहेगी हमारी फोर थाउजेंड के आसपास IP address and second subnets के लिए भी उतने ही रहेंगे। तो यहाँ पर हमारे केस में हम यूज़ करेंगे फिर वन सेवेंटी, यहाँ पर मैं कॉपी कर लेता हूँ, ओके हमको टाइप ही करना पड़ेगा, one seventy zero dot zero dot and okay and zero and forward slash twenty. So उससे होगा क्या कि हमको कितने आई पीस मिलेंगे, जैसे कि देख सकते हो कि four thousand nine hundred and almost या फोर थाउजेंड नाइन्टी सिक्स हमको यहाँ पर आईपी एड्रेस मिल जाएंगे। ओके, तो यहाँ पर हमारी जो आईपी एड्रेस है एक subnets के लिए वो एलोकेट हो हो जाएगी। तो I hope आपको पता चल चुका होगा कि हमारी जो आईपी जो कैसे डिवाइड होगी रेंजेस के अंदर। तो I know आपको सुनने में थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा, जब आप खुद प्रैक्टिस करोगे, खुद के subnets यहाँ पर इंप्लीमेंट करोगे और VPC इंप्लीमेंट करोगे तो आपको सब चीज़ें यहाँ पर ईजी लगने लगेंगी। तो यहाँ पर हमारा subnets आपको सिलेक्ट तो हो चुका है विथ आईपी रेंजेस। तो चलिए क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा पहला सबनेट तो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। तो चलो यहाँ पर हमारा फर्स्ट सबनेट तो क्रिएट हो चुका है। तो चलो सेकंड सबनेट क्रिएट करते हैं, बट वहाँ पर एक कैच है तो मैं आपको आगे बताता हूँ। तो जब आप यहाँ पर क्रिएट सबनेट करोगे तो I think इसे हम एक न्यू टैब के अंदर ओपन कर सकते हैं, शायद से नहीं। तो चलो यहाँ पर हम इसे कर लेंगे custom VPC और अगेन हम चीज़ें सेम ही करने वाले हैं, जैसे कि my public and subnet and dash B and उसके बाद हम यहाँ पर जोन सिलेक्ट कर लेंगे, मतलब ईजी सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर आईपी एड्रेस डालेंगे one seventy dot zero dot zero dot zero forward slash twenty. और जब आप यहाँ पर सिलेक्ट करोगे और जब आप यहाँ पर क्रिएट सबनेट करोगे तो यहाँ पर आपको एक एरर आ जाएगा, CIDR address overlaps with existing subnet CIDR one seventy zero dot zero. तो चलो एक बार हम पीछे जाएंगे और अगर आप ध्यान से देखोगे तो जो हमने पिछली बार हमने जो साइडर रेंज यहाँ पर यूज़ की थी वो थी one seventy zero dot zero dot zero forward slash twenty. So यहाँ पर हो क्या रहा है कि जो हमने यहाँ पर आईपी यूज़ की थी one seventy zero dot zero dot zero, यहाँ पर मैं सबनेट मास्किंग को काउंट नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ यहाँ पर जो आईपी है वो ओवरलैप हो रही है क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी यूज़ हो चुकी है by the public subnets A, but हमको यहाँ पर यूज़ करनी है पब्लिक subnets 2 के लिए, तो यहाँ पर ओवरलैप हो गई तो इसी वजह से हम इसे यूज़ नहीं कर सकेंगे। तो इस केस को हमको चेंज करना पड़ेगा यहाँ पर हमारी सेकेंड आईपी को, विच मीन्स कि जब हम सेकेंड सबनेट हम यहाँ पर बनाएंगे तो यहाँ पर जो हमारी आईपी रहेगी वो डिफरेंट रहेगी। बट आप सोचोगे यहाँ पर हमको कौन सी यहाँ पर आपको आईपी चेंज करनी पड़ेगी और यहाँ पर सभी चीज़ें कैसे वर्क करेगी, तो उसके बारे में बताता हूँ। तो चलो सबसे पहले हम क्रिएट कर लेंगे सबनेट को, तो यहाँ पर हम custom VPC कर लेंगे और यहाँ पर हम नाम डाल देंगे my public, my public, uh, subnet dash B, और यहाँ से हम जोन भी सिलेक्ट कर लेंगे, मतलब ईजी, और यहाँ पर हमारा साइडर ब्लॉक की यहाँ पर ऑप्शन आ चुका है। अगर आप यहाँ पर जाओगे इस वेबसाइट में साइडर डॉट एक्स वाई जी, और जब आप यहाँ पर अपनी जो आईपी एड्रेस की रेंज थी आप यहाँ पर ऐड कर दो one seventy zero dot zero dot zero forward slash twenty, जो कि हमने ऑलरेडी पब्लिक सबनेट ए के लिए चूज़ कर चुके हैं हम। और अगर आप इसे ध्यान से देखोगे जो हमारी first usable start I, usable IP start हो रही है हमारे पब्लिक subnets के लिए, वो स्टार्ट हो रही है one seventy zero dot zero dot zero dot one और एंड हो रही है one seventy zero dot fifteen dot two five four. तो इसका मतलब ऐसा है कि जो आपकी आईपी रेंज है वन सेवेंटी की, वो यहाँ से स्टार्ट होकर यहाँ से ख़त्म हो रही है आपके पब्लिक सबनेट ए के लिए। तो आप उसके अंदर कोई भी आप आईपी यहाँ पर चूज़ नहीं कर सकते हो। तो जब भी आपकी जो लास्ट आईपी यहाँ पर ख़त्म हो रही है, जैसे कि one seventy zero dot zero dot zero dot one five and two five four, so होगा क्योंकि जो नेक्स्ट आईपी हमारी स्टार्ट होगी वो स्टार्ट होगी सिक्सटीन से। ओके, जब यहाँ पर आईपी सिक्सटीन से स्टार्ट होगी नेक्स्ट वाली आईपी, तो यहाँ पर जो हमारी जो फर्स्ट यूजेबल आईपी स्टार्ट होगी one seventy zero dot zero dot zero slash sixteen dot one और यहाँ पर एंड होगी one seventy zero dot zero dot zero sorry one seventy dot zero dot one thirty one dot two five four. So हमारी नेक्स्ट आईपी कहाँ से स्टार्ट होगी? सो हमारी नेक्स्ट आईपी स्टार्ट होगी थर्टी टू से। आई होप आपको क्लियर आइडिया पता चल चुका होगा subnets के लिए आप कैसे यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर fifteen dot two five four है, सो हमारे जो नेक्स्ट यहाँ पर हमारे स्टार्ट होगी one seventy zero dot sixteen dot zero and forward slash twenty. तो चलो यूज़ करते हैं। तो one seventy dot zero dot sixteen dot zero forward slash and twenty, और जैसे आप इसे सिलेक्ट करोगे और इसे क्रिएट सबनेट करोगे तो आपको जो सबनेट रहेगा वो क्रिएट हो जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि हमारा सबनेट यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। और जब हम इसे रिमूव कर देंगे इस टैग को, तो टैग को रिमूव कर देंगे, तो यहाँ पर हमारे दोनों सबनेट क्रिएट हो चुके हैं, public subnet one and public subnet B.
और अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर हमारे जो अवेलेबल आईपी एड्रेस है वो अभी है फ़िलहाल के लिए फोर थाउजेंड नाइन्टी वन। बट आप सोचोगे कि यहाँ पर हम फोर थाउजेंड नाइन्टी सिक्स था, बट यहाँ पर फोर थाउजेंड नाइन्टी वन क्यों हो गया? क्योंकि यहाँ पर पाँच जो आईपी एड्रेस वो रिजर्व होती है बाय अमेजॉन। तो यहाँ पर आपको जो टोटल काउंट मिलेगा जब भी आप यहाँ पर सबनेट बनाओगे तो यहाँ पर पाँच आईपी एड्रेस यहाँ पर रिजर्व हो जाएगी अमेजॉन के लिए, उनकी कस्टमर राउटिंग, उनकी राउटिंग और बाकी कामों के लिए। तो यहाँ पर फिलहाल के लिए यहाँ पर फोर थाउजेंड नाइन्टी वन और हमको अवेलेबल है। तो चलो ये काम तो हो गया, हमारे दोनों पब्लिक सबनेट यहाँ पर बन चुके हैं। अब हम दोनों पब्लिक सबनेट्स को ऐड करेंगे राउट टेबल में। तो चलो राउट टेबल क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में आपको ऑप्शन मिलेगा राउट टेबल का। तो यहाँ पर हमारा Custom VPC पहले चूज़ कर लेंगे। तो फिलहाल के लिए हमारे पास कोई भी हमारा यहाँ पर राउट टेबल नहीं है, तो हम इसे करेंगे क्रिएट। तो यहाँ से हम अपने राउट टेबल को नाम देंगे माई राउट टेबल, और यहाँ से हम VPC सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से हम कर लेंगे क्रिएट राउट टेबल। एक बार आपने राउट टेबल क्रिएट कर लिया, उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सबनेट एसोसिएशन का, और यहाँ पर आप देखोगे तो हमारे दो सबनेट्स है अभी एसोसिएट नहीं है हमारे आ, सब राउट टेबल के अंदर। तो अब हम ये दोनों subnets को हम ऐड करेंगे हमारे राउट टेबल को, राउट टेबल के अंदर। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडिट सबनेट एसोसिएशन का, आपको क्लिक कर देना है उसके ऊपर, और यहाँ से हम दोनों subnets को सिलेक्ट कर लेंगे और इसे करेंगे सेव एसोसिएशन। सो उससे होगा क्या कि आपके दोनों subnets यहाँ पर ऐड हो जाएगी आपके राउट टेबल के अंदर। तो यहाँ पर हमारे जो दोनों subnets है यहाँ पर ऐड हो चुके हैं हमारे राउट टेबल के अंदर। चलो ये तो हो गया। एंड फाइनली हमारे एक ही काम बाकी, जो हमारा इंटरनेट गेटवे है उसे हम ऐड करना है हमारे राउट टेबल में, और उसके साथ साथ उसे हमको अटैच करना है टू द VPC. तो चलो सबसे पहले हम यहाँ पर इंटरनेट गेटवे बना लेंगे। तो लेफ्ट हैंड साइड में आपको ऑप्शन मिल जाएगा इंटरनेट गेटवे का, क्रिएट इंटरनेट गेटवे, और यहाँ पर हम नाम दे देंगे हमारे इंटरनेट गेटवे का माई इंटरनेट गेटवे, और इसे हम करेंगे क्रिएट। जैसे आप इसे क्रिएट कर लोगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा डिटैच का, क्योंकि फिलहाल को जो इंटरनेट गेटवे अभी अटैच नहीं है टू द VPC. तो यहाँ पर ऑप्शन आ चुका होगा, देखो यहाँ पर आया ऑप्शन अटैच VPC का, बट हम यहाँ से अटैच नहीं करेंगे, हम जाएंगे सीधा इंटरनेट गेटवे के अंदर और यहाँ पर हम इसे रिफ्रेश कर लेंगे। ओके ओके यहाँ पर अभी डिटैच है, इस वजह से यहाँ पर कुछ ऑप्शन नहीं आया है। हम इसे कर लेंगे सिलेक्ट और यहाँ पर हम जाएंगे एक्शंस के ऊपर और यहाँ पर करेंगे हम अटैच टू VPC और यहाँ पर हम चूज़ कर लेंगे हमारे VPC को। जैसे आप इसे सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से हम कर लेंगे अटैच। कल के लिए जो हमारा इंटरनेट गेटवे था अभी अटैच हो चुका टू द VPC. अब हम इस वाले इंटरनेट गेटवे को अटैच करेंगे to the route table, not the attach, हम उसे ऐड करेंगे राउट टेबल के अंदर। आपको चले जाना है राउट टेबल के अंदर और उसके बाद सबसे पहले तो हमारा VPC सेलेक्ट कर लेंगे हम।
उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है राउट टेबल के अंदर और यहाँ से आपको चले जाना है राउट्स के अंदर और यहाँ पर आपको क्लिक करना है एडिट्स राउट्स। और जब आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर दो, यहाँ पर फिलहाल के लिए एक ही राउट है one seventy zero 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 और सिक्सटीन, और यहाँ पर लोकल, लोकल मीन्स जो आपके दोनों subnets थे हमने जो ऐड किए थे अभी फ़िलहाल के लिए लोकल में है। अब हम क्या करेंगे कि जो हमारा इंटरनेट गेटवे है हम उसे ऐड करेंगे राउट टेबल के अंदर। तो उसके लिए हम करेंगे यहाँ पर ऐड राउट और यहाँ से आपको चूज़ कर लेना है zero dot zero dot zero dot zero. आप सोचोगे ये क्यों? सो, जैसे मैंने बताया कि आपके जो पब्लिक subnets है वो डायरेक्टली एक्सेस करेंगे via the internet. So internet यहाँ पर जो आईपी रहती है आपको पता होगा zero dot zero zero four slash zero, which means कि आपकी ऑल द आईपी यहाँ पर अलाउड रहेगी। और उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन है जैसे कि कैरियर गेटवे कोर, उसके बाद यहाँ पर gateway load balancer end point instance and there are many more and there are NAT gateway as well. तो उसके बारे में हम किसी नेक्स्ट वीडियो में बात करने वाले हैं, बट फिलहाल हम चूज़ करेंगे इंटरनेट गेटवे को। और जिसे आप यहाँ पर इंटरनेट गेटवे चूज़ करोगे तो यहाँ पर हमारा जो इंटरनेट गेटवे यहाँ पर आ चुका है। हम इसे कर लेंगे सिलेक्ट, उसके बाद हम कर देंगे इसे सेव, और जैसे आप इसे सेव करोगे तो यहाँ पर हमारा जो राउट है, अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पर हमारा जो इंटरनेट गेटवे यहाँ पर ऐड हो चुका है और सेकेंड जो हमारा राउट है वो हमारा लोकल है आपके subnets के लिए। तो फिलहाल के लिए वाली वीडियो यहाँ तक ही रखेंगे और नेक्स्ट वीडियो हम जानेंगे कि आप अपने कस्टम बना VPC के अंदर लॉन्च कैसे कर सकते हो इंस्टेंस को। और उसके साथ हम और एक दो सेटिंग करनी पड़ती है हमको अगर आप इंस्टेंस लॉन्च करते हो तो। बहुत सारे लोगों को यहाँ पर ओवरवेलमिंग लग रहा होगा बहुत सारी चीज़ों को, बट अगर आप एक बार इंप्लीमेंट करोगे, हैंड्स ऑन आपकी प्रैक्टिस कर लोगे तो आपको यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं होगी। And that's pretty much for this video and see you guys in the next one.